So hello बच्चों this is Manish Gautam from K2 Institute. बच्चों आज की वीडियो में बात करेंगे Biology के one of the most important topic के बारे में, उसका नाम है CELL cycle. आपको अच्छे तरीके से पता है बच्चों कि Biology का जो आधार है वही क्या है, सेल। तो अगर आप Biology को सही तरीके से समझ के पढ़ना चाहते हो तो बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपको सेल का बिहेवियर समझ में आए, सेल की साइकिल समझ में आए, क्योंकि अगर आपको यही समझ में नहीं आएगा कि सेल किस तरीके से बिहेव करती है तो Biology को तो आप क्या ही समझोगे। बात समझ में आ रही है? तो स्टार्ट कर रहे हैं बच्चों CELL cycle. अब CELL cycle होती क्या है, तो देखो मान लो कि ये एक सेल है जिसको मैं पेरेंट सेल बोल रहा हूँ। इस सेल ने डिवाइड किया, डिवाइड करके दो डॉटर सेल बनाई, ठीक है। अब ये जो बच्चे डॉटर सेल है फ्यूचर में ये भी डिवाइड करने के लिए जाएंगी। अगर ये सेल जब डिवाइड करने जाएगी उन्हीं सारे स्टेप्स को फॉलो करे जो कि इस सेल ने फॉलो किए थे यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचने के लिए, तब माना जाएगा कि यहाँ से लेकर यहाँ तक क्या पूरी हुई है बच्चों, एक सेल की साइकिल पूरी हुई है। ठीक है, क्या पूरी हुई है, एक सेल की साइकिल पूरी हुई है। अब आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचने के लिए कुछ बदलाव कुछ दिखाए हैं, कुछ चेंजेस हुए हैं यहाँ से यहाँ तक, कुछ इवेंट्स हुए होंगे यहाँ से लेकर यहाँ तक पहुँचने के लिए। सीधे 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 डिवाइड नहीं करेगी, कुछ बदलाव हुए होंगे। उन्हीं बदलावों को समझने के लिए हमने क्या किया है, एक सेल की साइकिल को दो फेजेस में डिवाइड करके पढ़ा है। पहले जो फेज है, सबसे पहले जो फेज आएगा बच्चों उसको क्या बोलते हैं, इंटरफेज। उसके बाद जो फेज आएगा उसको क्या बोलते हैं, एम फेज। अब इंटरफेज में क्या होता है जरा ध्यान से देखो। क्या आपको यहाँ सेल का साइज बढ़ा हुआ दिखाई दे रहा है as compare to their parent cell? हाँ के ना? ऐसा इस वजह से हो रहा है बच्चों क्योंकि इस फेज में यानी कि इंटरफेज के अंदर सेल अपने कंटेंट को, अपने साइटोप्लाज्म को, अपने ऑर्गेनेल्स को इंक्लूडिंग their DNA double करती है। ऐसा क्यों होता है? ऐसा इस वजह से होता है बच्चों, इमेजिन करो कि अगर मैं इस सेल को बिना किसी कंटेंट को डबल करवाए रैंडमली डिवाइड करवा दूं तो क्या जो डॉटर सेल बनेगी उनके पास कंटेंट आधा आधा नहीं आएगा? अब मुझे बताओ क्या सेल ये चाहेगी कि उसके जो बच्चे बनने वाले हैं, उसके जो डॉटर सेल बनने वाली है उनके पास आधा आधा कंटेंट पहुंचे? क्योंकि बच्चों अगर कंटेंट आधा हो गया तो वो सेल सर्वाइव ही नहीं कर पाएंगे। इसलिए ज़रूरी ये है कि जो पेरेंट सेल है पहले अपने कंटेंट को डबल करे, उसके बाद ही वो डिवाइड करे। तो ये जो ग्रोथ का फेज है, ये जो प्रिपरेशन का फेज है, इसी को क्या बोलते हैं, इंटरफेज बोलते हैं। अब इंटरफेज को और अच्छे तरीके से समझने के लिए हम फर्दर तीन फेज में डिवाइड करके पढ़ते हैं। सबसे पहला फेज जो है बच्चों उसको बोलते हैं G1 phase. दूसरा जो फेज है इसको बोलते हैं एम फेज, और उसके बाद जो होता है बच्चों उसको बोलते हैं G2 phase, जहां पर स्पेसिफिकली DNA का रेप्लिकेशन कौन से फेज में होता है बच्चों, एस फेज में। एस फेज को इसलिए सिंथेसिस फेज भी कहा जाता है बच्चों, क्योंकि यहाँ पर डीएनए की सिंथेसिस होती है, यहाँ पर डीएनए की एक्स्ट्रा स्ट्रैंड बनता है, डीएनए की रेप्लिकेशन होती है। आप में से जिस बच्चे को नहीं पता डीएनए का रेप्लिकेशन क्या है तो उसे बता दूं, डीएनए अपने कंटेंट को डबल करता है, अपनी एक और कॉपी बनाता है, इसी को डीएनए का रेप्लिकेशन बोलते हैं। अब बच्चों जब एक बार सेल का साइज बढ़ जाता है, डीएनए रेप्लिकेट कर जाता है, सारा कंटेंट डबल हो जाता है, अब सेल डिवाइड करने के लिए रेडी हो जाती है।
अब भी ऐसा नहीं होता कि रैंडमली डिवीजन हो गया। जब एम फेज आएगा, ऑब्वियसली बात है इंटरफेज पूरा हुआ तो एम फेज आएगा। एम फेज को बच्चों हम फर्दर दो फेज में डिवाइड करके पढ़ते हैं। सबसे पहले किसका डिवीजन होता है? न्यूक्लियस का, न्यूक्लियर डिवीजन होता है। उसको क्या बोलते हैं बच्चों? कार्योकाइनेसिस। यहाँ ध्यान से देखो क्या है, मैंने यहाँ पर न्यूक्लियस को डिवाइड करवा दिया, इसी को क्या बोलते हैं? कार्योकाइनेसिस। और जब बच्चों न्यूक्लियस डिवाइड कर जाता है उसके बाद क्या बचेगा? सेल मेम्ब्रेन को सिंपल तोड़ना है, इसको क्या बोलेंगे बच्चों? साइटोकाइनेसिस, यानी कि साइटोप्लाज्मिक डिवीजन। तो बच्चों जब इंटरफेस पूरा हो जाता है, फिर न्यूक्लियस डिवाइड कर जाता है, फिर साइटोप्लाज्म डिवाइड कर जाता है, तब हम मानते हैं कि एक्चुअल में हमारा क्या पूरा हुआ है, एक सेल की साइकिल पूरी हुई है। अब बच्चों इंटरफेस सब में सेम होता है, लेकिन एम फेज किस तरह का है या एम फेज किस तरीके से हो रहा है, इसी बेसिस पर हम हमेशा दो तरह के CELL division के बारे में बात करते हुए आए हैं और फ्यूचर में भी करेंगे। पहला CELL division है बच्चों, या यूं कह लो पहले CELL division का टाइप है माइटोसिस, और दूसरे CELL division का टाइप क्या है बच्चों? मियोसिस। अब इनके बीच में हल्के हल्के कुछ डिफरेंसेस हैं, जो मेन मेन डिफरेंसेस हैं उनके बारे में ज़रा बात कर लेते हैं कि मेन डिफरेंसेस हैं क्या इनके बीच में। सबसे पहला जो डिफरेंस है बच्चों वो क्या है, माइटोटिक डिवीजन या माइटोसिस को हम इक्वेशनल डिवीजन भी बोलते हैं। इक्वेशनल डिवीजन क्यों बोलते हैं बच्चों? इमेजिन करो कि ये एक सेल डिप्लॉयड सेल थी, जब ये डिवाइड करेगी तो जो दो डॉटर सेल बनेगी उनकी कंटेंट भी कैसा बच्चों, ध्यान से देखो, डिप्लॉयड डिप्लॉयड है कि नहीं है। वहीं पर अगर ये सेल हैप्लॉइड भी होती तो भी डिवाइड करने के बाद जो डॉटर सेल बन रही है वो भी कैसी हैं बच्चों, हैप्लॉइड हैं। तो बेसिकली क्रोमोसोम का नंबर नहीं बदलता माइटोसिस के अंदर। जैसा क्रोमोसोम का नंबर डिप्लॉइड सेल के पास था, आइदर वो डिप्लॉइड थी या हैप्लॉइड थी, बिल्कुल वैसा ही किसके पास रहेगा, डॉटर सेल के पास। इस तरह के डिवीजन को क्या बोलते हैं बच्चों, माइटोसिस। मेयोसिस के अंदर क्या होता है, मेयोसिस को बोलते हैं रिडक्शन डिवीजन। क्यों बोलते हैं बच्चों? क्योंकि यहाँ पर क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो जाता है। ध्यान से देखो, अगर ये डॉटर सेल सॉरी अगर ये पेरेंट सेल डिप्लॉइड थी तो डिवीजन के बाद जो डॉटर सेल बन रही है बच्चों वो भी कैसी है, ध्यान से देखो, हैप्लॉइड हुई कि नहीं हुई, तो क्रोमोसोम का नंबर हाफ हो गया होगा। अब डिप्लॉइड से हैप्लॉइड की तरफ शिफ्ट हो गए कि नहीं हो गए, इस तरह के डिवीजन को क्या बोलते हैं बच्चों, मियोसिस बोलते हैं। अब कुछ और चेंजेस की बात करते हैं। देखो बच्चों, जो आपका माइटोसिस होता है, क्योंकि मैंने कहा माइटोसिस में क्रोमोसोम का नंबर सेम रहता है, तो किसी भी तरह का बदलाव आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलेगा। बात समझ में आ रही है? माइटोसिस में बच्चों जो डॉटर सेल होती है वो एग्जैक्टली वैसे ही होती है जैसे कि उसकी पेरेंट सेल थी, इसीलिए माइटोसिस का इस्तेमाल एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के दौरान भी किया जाता है। आपसे सीधा पूछा जा सकता है कि एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में किस तरह का डिवीजन होता है, तो आप बता दोगे माइटोसिस होती है। वहीं पर बच्चों जब हम मियोसिस की बात करते हैं, मियोसिस में जो डॉटर सेल बनती है उनके अंदर एक तरह की जेनेटिक वेरिएशन देखने को मिलती है। वो सेल जो डॉटर सेल है बच्चों, वो अपने पेरेंट सेल की तरह नहीं होंगी, पेरेंट सेल से डिफरेंस शो करेंगी, ठीक है। इसीलिए यहाँ पर क्या शो होती है बच्चों, जेनेटिक वेरिएशन शो होती है। बात समझ में आ रही है?
उसके बाद मैंने कहा कि क्रोमोसोम का नंबर सेम रहता है माइटोसिस में, लेकिन सेल का नंबर इंक्रीज कर गया कि नहीं कर गया? एक सेल ने डिवाइड करी दो सेल, अब ये दो डिवाइड करेंगे चार सेल, तो कुल मिला के होता क्या है बच्चों, हमारी पूरी बॉडी में हर एक सेल माइटोसिस परफॉर्म करती है, ठीक है। अब जब हर सेल माइटोसिस परफॉर्म करेगी तो सेल का नंबर इंक्रीज कर रहा है, तो कहीं ना कहीं हमारी बॉडी की ग्रोथ माइटोसिस पर डिपेंड नहीं कर रही, हाँ क्या ना। अगर आपकी पूरी बॉडी की सेल बच्चों माइटोसिस परफॉर्म कर रही है और माइटोसिस में क्रोमोसोम का नंबर नहीं बदल रहा लेकिन सेल का नंबर इंक्रीज कर रहा है, तो यही तो हमारी बॉडी में ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल हुई। तो अगर कोई आपसे पूछता है कि ग्रोथ के लिए किस तरह का डिवीजन रिस्पॉन्सिबल है, तो आप क्या बता दोगे? माइटोसिस। वहीं पर बच्चों अगर मैं मेयोसिस की बात करूं, मेयोसिस आपकी पूरी बॉडी में हर एक सेल परफॉर्म नहीं करती। मेयोसिस सिर्फ और सिर्फ आपकी जर्म सेल ही, बेसिकली जर्म सेल के अंदर मेयोसिस होती है, और जिसकी वजह से क्या बनते हैं बच्चों? गैमीट बनते हैं। अगर ह्यूमन की बात करें तो मेल में उस गैमीट को क्या बोलते हैं बच्चों? स्पर्म बोलते हैं, और अगर फीमेल की बात करें तो उसमें एग बोलते हैं। क्लियर है? उसके बाद बच्चों अगर हम लास्ट पॉइंट की बात करें, जो मेन पॉइंटर है वो क्या है, एक माइटोसिस करवाने के लिए, ध्यान से देखो, एक माइटोसिस कराने के लिए आपको एक बार ही न्यूक्लियस डिवाइड कराना पड़ेगा और एक बार साइटोप्लाज्म डिवाइड कराना पड़ेगा। यानी कि अगर आप एक बार कार्योकाइनेसिस करवाते हो, एक बार साइटोकाइनेसिस करवाते हो, तो आपके पास दो सेल बनेंगी, दो डॉटर सेल बनेंगी, किसके अंदर? माइटोसिस के अंदर। लेकिन बच्चों अगर तो मैं आपसे बात करता हूँ मेयोसिस की, मेयोसिस में ऐसा नहीं होता। मेयोसिस में आपको दो बार कराना पड़ेगा कार्योकाइनेसिस और दो बार कराना पड़ेगा साइटोकाइनेसिस आफ्टर इंटरफेस, क्योंकि मैंने क्या कहा है, इंटरफेस हर सेल में सेम है, इंटरफेस होगा ही होगा। सेल को अपने कंटेंट को बच्चों डबल तो करना ही पड़ेगा ना, तो इंटरफेस तो पूरा होगा ही। बात बस ये है कि एम फेज किस तरीके से हो रहा है। अगर एम फेज में एक बार कार्योकाइनेसिस और एक बार साइटोकाइनेसिस हो रही है, जिसकी वजह से दो डॉटर सेल बन रही हैं, तो किस तरह का डिवीजन है ये? माइटोसिस। वहीं पर अगर आपको दो बार कार्योकाइनेसिस करना पड़ रहा है, दो बार साइटोकाइनेसिस करवाना पड़ रहा है, तो जिसकी वजह से आपके पास डॉटर सेल कितनी बनेंगी बच्चों? आपके पास 4 डॉटर सेल बनेंगी मेयोसिस के अंदर, ठीक है। सो बच्चों ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स थे माइटोसिस और मेयोसिस के बीच में डिफरेंस के लिए। I hope आपको यहाँ तक की वीडियो समझ में आई हो बच्चों। अगर आपको वीडियो अच्छे तरीके से समझ में आ जाती है तो आपका एक बेहतर Biology को देखने का नज़रिया मेंटेन हो जाएगा, ठीक है। डन।